आग्रा में भारी बारिश के बाद बार के हालात बन गए सडकों पर समंदर बहने लगा और गाड़ियां पूरी तरह से डूब गई मकानों और धुकानों में तीन से चार फेट तक पानी भर गया पूरा शहर पानी पानी नजर आ रहा है कहीं सडक पर ओटो डूबा है तो कहीं दरजन भर कार पूरी तरह से पानी में डूबी है सबसे डराने वारी तस्वीर मीराव कॉरोनी की है जहां 150 मकानों में पानी भर गया हालात ऐसे हो गए कि शहर में नाव चलानी पड़ी इस अलाके में सैकडों लोग फंसे हैं जिन्हें निकालने का काम किया जा रहा है शहर के इतमादपूर में दिवार गिरने से एक वैक्ती की मौके पर ही मौत हो गई थी जबकि दो युवक नाले में बह गए दोनों युवकों को गंभीर हालत में इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराए गया था आग्रा में हो रही भारी बारिश के बाद जमीन धंसने से सडक गाइब हो गई सडक पर गहरी खाई बन गई जिसे देख कर लोग दंग है बारिश से ताज महल भी अच्छूता नहीं रहा ताज महल भारी बारिश के कारण स्वीमिंग पूल में तबदिल हो गया ताज के गारण पानी में समाई हुए है आग्रा के बाद आपको लिये चलते हैं शिव की नगरी काशी जहां गंगा उफान पर है और घाट डूब रहे हैं गंगा में पानी बढ़ गया तो घाटों के किनारे बने मंदिर तक उसमें डूबने लगे हैं वारा नसी के पक्के घाटों तक पानी लबालब भर आया है अगर गंगा में पानी और बढ़ा तो निचले इ सकता है फिलाल गंगा का जलस्तर खत्रे के निशान से कुछ ही मीटर नीची है मौसम विभा के मताबिक आने वाले 24 घंटे में उत्तर प्रदेश में भारी बारिश होने की संभावना है कम से कम पस्चिम यूपी में इंद्र अभी और महर्बान रहने वाले हैं उमस और गर्मी से राहत दिलाने वारी बारिश तो ठीक है लेकिन जब बरसात का पानी सिस्टम की बदहाली से मिलता है तो आम आदमी के पास रोने के अलावा दूसरा और कोई चारा नहीं बचता क्यूंकि चाहकर भी घुटने तक पानी में खड़ा इंसान बारिश का मज़ा नहीं ले सकता